Dear aspirants, foreign officers आप कैसे बन सकते हैं, उसके लिए क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, Protocol कैसा होता है, सैलरी क्या होती है, कौन सी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, पाकिस्तान के अंदर कौन से रैंक्स दिए जाते हैं, फॉरेन कंट्री के अंदर कौन से रैंक्स दिए जाते हैं और आपकी ड्यूटीज़ या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं एज ए फॉरेन ऑफिसर्स। आज की इस video के अंदर dear aspirants, I am Tasawar Hussain with Smadent. आज की इस video के अंदर हम बात करेंगे इन तमाम क्वेश्चंस के सवालात जो आपने किए हैं उनके जवाबात देने की कोशिश करेंगे। डियर एस्पिरेंट्स, फॉरेन ऑफिसर्स के लिए सिंपली जो क्राइटेरिया होता है, सेकंड डिवीजन ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट के अंदर हो सकती है। अगर आपकी ग्रेजुएशन नहीं है तो आपका मास्टर जो है वो फर्स्ट डिवीजन के साथ होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट के अंदर हो, आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। डियर एस्पिरेंट्स, एज की जो इसके लिए लिमिट है वो 21 ईयर्स से 28 ईयर्स होनी चाहिए और दो साल के लिए रिलैक्सेशन होती है जो पहले से लोग मुलाजमत के अंदर होते हैं, जो शेड्यूल एरिया से ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें हाइट की कोई हदबंदी नहीं होती और ना ही कोई आई साइट की। आप ग्लासेस विद आउट ग्लासेस जो हैं वो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, बोथ मेल और फीमेल जो हैं वो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। जब आप फर्स्ट टाइम CSS exam के लिए अप्लाई करते हैं उस वक्त आपने 12 ग्रुप्स में से एक ग्रुप जो है उसको चूज़ करना होता है। अगर आप Foreign Officers बनना चाहते हैं तो foreign services of Pakistan FSP group को आपने चूज़ करना होता है। फिर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं रिटन के अंदर, फिर जब आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है तो आपके अच्छे नंबर उसमें भी होते हैं। फिर आपको एक परफॉर्मा दिया जाता है, आपने उसके अंदर भी अपनी चॉइस देनी होती है Foreign Officers के लिए। जब आपकी सिलेक्शन Foreign Officers के लिए हो जाती है तो फिर आपके ट्रेनिंग कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम आ जाते हैं। सबसे पहले जो आपने कॉमन ट्रेनिंग के अंदर ट्रेनिंग करनी होती है वो सिविल सर्विसेज एकेडमी के अंदर सेवन माह की कोर्स सेवन माह का कोर्स होता है। इसके बाद फिर आपने स्पेशल डिप्लोमेट कोर्स करना होता है जो कि फॉरेन सर्विसेज एकेडमी इस्लामाबाद के अंदर नौ माह के लिए किया जाता है। इसके बाद फिर आपने फॉरेन लैंग्वेज कोर्स करना होता है, वो एक साल के लिए मुख्तलिफ जो कंट्रीज़ होती हैं उनकी लोकल लैंग्वेज सीखने के लिए आपको बाहर भेज दिया जाता है, वहाँ से आप वो लैंग्वेज जो है वो सीखते हैं। इसके बाद आपको पाकिस्तान के अंदर या फॉरेन एम्बेसी के अंदर तैनात कर दिया जाता है। अगर पाकिस्तान के अंदर बात करें रैंक्स इन पाकिस्तान, तो सबसे पहले जब आप CSS exam clear करने के बाद आपकी एलोकेशन होती है after training as a assistant director seventeen scale की होती है, जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के अंडर ही इस्लामाबाद के अंदर आपको काम करना पड़ता है। इसके साथ आपकी प्रॉपर थ्रू चैनल जो है वो प्रमोशन होती है। Assistant Director से फिर डिप्टी डायरेक्टर 18 के अंदर आप काम करते हैं। फिर आपकी प्रमोशन डायरेक्टर 19 स्केल के अंदर काम करते हैं, वो भी आपने मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स के अंडर ही काम करना होता है। फिर डायरेक्टर जनरल, डायरेक्टर जनरल से एडिशनल सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी से स्पेशल सेक्रेटरी 22 स्केल के अंदर, और इसी तरह फॉरेन सेक्रेटरी 22 स्केल के अंदर ही आपको तैनात कर दिया जाता है। ये रैंक थे पाकिस्तान के अंदर एज ए जब आप फॉरेन ऑफिसर्स बनते हैं, आपने CSS के अंदर फॉरेन ग्रुप जो है उसको चूज़ किया होता है। अगर हम बात करें रैंक्स इन फॉरेन कंट्रीज़, तो आपको बेसिकली 17 स्केल के लिए थर्ड सेक्रेटरी एम्बेसी के अंदर तैनात किया जाता है या एज ए वाइस कौंसल, जो कि तीन साल के लिए आपने अपनी ड्यूटी अंजाम देनी होती है। फिर आपको वापस हेड क्वार्टर के अंदर तैनात किया जाता है। इसके बाद फिर आपको किसी कंट्री के अंदर नेक्स्ट सेकंड सेक्रेटरी यानी कि कौंसल 18 स्केल के अंदर, इसके बाद फर्स्ट सेक्रेटरी या कौंसलर 18 स्केल के अंदर तैनात किया जाता है। फिर deputy general consul, consul general और इसी तरह एम्बेसडर 20 स्केल के अंदर, और जो बड़े ममालिक होते हैं उनके अंदर आपकी पोस्ट का नाम होता है हाई कमीशन 22 स्केल के अंदर। हाई कमीशन बेसिकली एम्बेसी का सारा इंचार्ज होता है, जो सारा स्टाफ होता है वो हाई कमीशन के अंडर होता है। बात करेंगे इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, ड्यूटीज़, ये डिपेंड करता है उनके मिशन मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के अंदर क्या होते हैं, उसके लिहाज से उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं। जो कॉमन इनकी ड्यूटीज़ होती हैं, इनकी मीटिंग्स होती हैं मुख्तलिफ़ डेलीगेशन के साथ, ऑर्गेनाइजेशन के साथ। इसके अलावा जो बैरून ममालिक पाकिस्तानी रहते हैं उनके जो मसाइल होते हैं, इश्यूज़ होते हैं, उनको सॉल्व करना होता है। इसके अलावा अपना जो कल्चर होता है उसको प्रमोट करना है मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए, मुख्तलिफ़ फेस्टिवल जो हैं उनको ऑर्गेनाइज़ करके, मुख्तलिफ़ एग्ज़िबिशन जो हैं उनको मुनक्कद करके ये अपने कल्चर को प्रमोट करना होता है। बेसिकली ये फ्रंट लाइंस इनको समझा जाता है हमारी जो पॉलिसीज़ होती हैं उनका एडवांस करने के लिए। इसके साथ साथ आ, कोई फ़ॉरेन मिनिस्टर जो है जब किसी ममालिक का दौरा करता है तो उनका Protocol वगैरह, उनकी ड्यूटीज़ जो हैं वो सारी इनके ज़िम्मे होती हैं। इसके अलावा ये जो होते हैं डिप्लोमेट इन लीडरशिप, और इसके अलावा इनको बहुत ज़्यादा एक्सपोजर मिलता है, लर्निंग मिलती है। इसके साथ साथ इनकी जो सैलरी होती है वो इनके अकॉर्डिंग टू their scales, अगर वो फॉरेन सर्विसेज यानी कि फॉरेन कंट्री के अंदर अपनी मुलाजमत कर रहे हैं तो वो डॉलर के अंदर या यूरो के अंदर उनको पे की जाती है। अगर वो पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं तो उनको अकॉर्डिंग their scales जो हैं वो पाकिस्तानी रुपीज़ के अंदर पे किया जाता है। अगर इनकी फैसिलिटीज़ की बात करें, इनकी मराआत की बात करें, इनके ट्रैवलिंग जो हैं वो ऑल ओवर the world जो हैं वो तकरीबन फ्री होते हैं। जिस कंट्री के अंदर आ, उस कंट्री का कल्चर देखना, एक्सपोजर उनको काफ़ी होता है। इसके साथ साथ उनको अकोमोडेशंस दी जाती है, फूड अलाउंस, मेडिकल अलाउंस जो हैं वो इनको प्रोवाइड किए जाते हैं। इस तरह पाकिस्तान के अंदर जो लोग होते हैं फॉरेन सर्विसेज ग्रुप को ज्वाइन करते हैं उनको भी ये अलाउंस दिए जाते हैं। ये बहुत हाई हायरार्की की जॉब है CSS ग्रुप्स के अंदर। उम्मीद करते हैं डियर एस्पिरेंट्स आज की इस video के अंदर फॉरेन ऑफिसर्स के बारे में जो आपके क्वेश्चन थे, जो आपकी एम्बिगेशंस थी, वो तकरीबन सॉल्व होगी होगी। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है तो वो आप वाया ईमेल, वाया कमेंट हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हमारी इस तरह की वीडियो को देखने के लिए हमारी इस video को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and be a smart student.